हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की वीडियो के अंदर हम देखेंगे कैनवा को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये जो कंप्लीट वीडियो है ये कैनवा का ट्यूटोरियल होने वाली है। बिगिनर से लेकर एडवांस लेवल तक आपको काफ़ी सारी चीज़ें पता चलेंगी। बेसिकली आप कोई भी चीज़ अगर डिज़ाइन करना चाहते हैं, चाहे वो सोशल मीडिया पोस्टर है, बैनर है, कवर फोटो है, लोगो है या फिर आपकी प्रेजेंटेशन है, एनीथिंग, जो भी चीज़ें आप डिज़ाइन करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें डिज़ाइन आप कैनवा से कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप कैनवा से वेबसाइट भी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो कैनवा जो है वो एक बहुत ही पावरफुल टूल है जिसका यूज़ करके आप जो भी अभी मैंने चीज़ें बताई हैं ये सारी चीज़ें आप डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पर लोगो है, फ्लायर है, बैनर है, पोस्टर है, रिज्यूम है, इनविटेशन है, वीडियो भी आप बना सकते हैं, मीम आप बना सकते हैं, बुक कवर आप बना सकते हैं, जो भी चीज़ें आप सोच सकते हैं, यूट्यूब के रिलेटेड चीज़ें हैं या फिर इंस्टाग्राम पोस्ट हैं, फेसबुक है, स्टोरीज़ है, सारी चीज़ें आप डिज़ाइन कर सकते हैं ईजिली, वो भी कैनवा की हेल्प से। कैनवा के दो वर्जन आते हैं, फ्री वर्जन आता है और प्रीमियम वर्जन आता है। तो फ्री वर्जन के अंदर कुछ चीज़ें आपको लिमिटेड मिलेंगी, लेकिन फिर भी आप काफ़ी अच्छा डिज़ाइन कर सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, चीज़ों को सीखने की ज़रूरत है। जब आपको चीज़ें प्रॉपर आ जाएंगी तो आप फ्री के साथ में भी काफ़ी अच्छे डिज़ाइन बना सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ देखने के लिए। आपको स्टार्ट करने के लिए कैनवा के ऊपर एक फ्री अकाउंट आपको बनाना पड़ेगा, साइन अप फॉर फ्री। जैसे आप साइन अप करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा डैशबोर्ड दिखाई देगा। ऑलरेडी मैंने अकाउंट बना रखा है इसलिए मैं साइन अप नहीं करूंगा। आप यहां पर देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कैनवा के डैशबोर्ड की। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कैनवा का डैशबोर्ड आपको कुछ इस टाइप का दिखाई देगा। सबसे ऊपर यहाँ पर एक हैमबर्गर आइकन है। आप जो ये लेफ्ट साइड में जो बार है आप इसको हाइड कर सकते हैं, वापस आ जाएगा ही। आप देख सकते हैं कैनवा का लोगो है, डिज़ाइन स्पॉटलाइट, कुछ तरह के जो एग्जाम्पल के लिए इन्होंने चीज़ें बताई हैं कि किन किन चीज़ों के लिए आप कैनवा को यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर डिज़ाइन करने के लिए, तो आप काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर कर सकते हैं। बिजनेस के लिए, उसके बाद में बिजनेस का जो यूज़ केस है, कहाँ कहाँ पर कैनवा यूज़ हो सकता है, manage your assets, plan and schedule, improve collaboration, जो भी चीज़ें हैं जो कैनवा के फीचर्स हैं, न्यू इंडस्ट्रीज़, कौन कौन सी इंडस्ट्रीज़ के अंदर आप कैनवा को यूज़ कर सकते हैं, उनकी जो गाइड है। जैसे आप इन बटन्स के ऊपर, इन लिंक्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो पर्टिकुलर उसी चीज़ के रिगार्डिंग, जैसे कि अगर हम रियल एस्टेट के ऊपर क्लिक करते हैं या फिर हम स्पोर्ट्स के ऊपर क्लिक करते हैं, स्टार्टअप्स के ऊपर क्लिक करते हैं, तो पर्टिकुलर इन्हीं के रिगार्डिंग जो डिटेल्ड गाइड है, जैसे कि मार्केट है, जहाँ पर भी जैसे मार्केटिंग के ऊपर अगर मैंने क्लिक किया तो जो भी मार्केटिंग के लिए कैनवा कैसे हेल्पफुल हो सकता है वो सारी गाइड्स ट्यूटोरियल आपको यहाँ पर रीड करने को मिलेंगे। तो आप इनको ज़रूर चेकआउट कीजिए अपने अकॉर्डिंग, जो भी आपकी इंडस्ट्री है, जो भी आपकी फील्ड है, या फिर आप जिस भी चीज़ से रिलेट करते हैं उन चीज़ों को आप यहाँ पर बिजनेस के अंदर और जो डिज़ाइन है वहाँ पर आप ज़रूर चेकआउट करिए। उसके बाद में एजुकेशन है, एजुकेशन के लिए कहाँ पे कैसे यूज़ हो सकता है वो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। प्लान और प्राइसिंग है हमारे पास में। लर्न, अगर आप कैनवा के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें, आर्टिकल हैं, इनके रिसोर्सेज हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। उसके बाद में क्रिएट ए डिज़ाइन का ऑप्शन है। जब भी आपको कोई नया डिज़ाइन क्रिएट करना है सिंपल आपको क्रिएट ए डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर कुछ सजेशन ओपन हो जाएंगे। जिस भी तरह का आप डिज़ाइन यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं। अगर आपको यूट्यूब थंबनेल बनाना है तो आप सर्च कर सकते हैं, सोशल मीडिया पोस्ट बनानी है, स्टोरी बनानी है, जो भी चीज़ें आपको क्रिएट करनी है, प्रेजेंटेशन बनानी है, जस्ट आपको यहाँ पर सर्च करना है और यहाँ पर नीचे आ जाएंगी वो, और उसके ऊपर जस्ट क्लिक करना है। तो इसको भी हम अभी देखने वाले हैं। यहाँ पर मेरे जो अकाउंट है उसकी सेटिंग्स आपको यहाँ पर मिलेंगी। लेफ्ट साइड में अगर हम आते हैं होम का आइकन, यहाँ पर जो भी हमारी टीम है, अगर आप अलग-अलग टीम का हिस्सा हैं तो वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। बेसिकली कैनवा के अंदर टीम भी ऐड हो सकती है। टेम्पलेट, जो भी हमारी टेम्पलेट वगैरह हैं वो सारी यहाँ पर आएंगी। प्रोजेक्ट हमारे यहाँ पर आएंगे। ब्रांड का जो फीचर है ये काफ़ी प्रीमियम, जो ये है प्रीमियम फीचर है, इसके अंदर आप ब्रांड के रिलेटेड आप लोगो ऐड कर सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन ऐड कर सकते हैं, जो ब्रांड के टूल हैं वो आपके यहाँ पर आ जाएंगे। कंटेंट प्लानर भी पेड के अंदर आता है। कंटेंट प्लानर के अंदर आप चीज़ों को शेड्यूल कर सकते हैं, जो भी आपकी पोस्ट होंगी उनको आप शेड्यूल कर सकते हैं अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर। ऐप्स के अंदर क्या है, जो भी कैनवा के रिलेटेड जो ऐप्स और स्मार्ट मॉकअप्स हैं, ये थोड़ा सा बाद की चीज़ें हैं तो इनको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब आते हैं हम जो कैनवा का मेन जो एरिया है, अब मैं इसको हाइड कर देता हूँ। कैनवा का जो मेन एरिया है, what will what will you design today, यानी कि आज आप क्या डिज़ाइन करने वाले हैं। फॉर you यानी कि जो मेरे लिए सजेशन है यहाँ पर, जो जनरली फ्रिक्वेंटली मैं चीज़ें यूज़ करता हूँ उनके अकॉर्डिंग ये चीज़ें यहाँ पर हमें यहाँ पर सजेस्ट करता है। तो फॉर you का सेक्शन है, डॉक्यूमेंट हम बना सकते हैं, वाइट बोर्ड से रिलेटेड चीज़ें हम बना सकते हैं, जो भी जिसके ऊपर भी आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर वही चीज़ें निकल के आ जाएंगी, उसी के रिलेटेड उसी के रिलेटेड जो प्रेजेंटेशन है हमारी, या फिर जो जैसे कि सोशल मीडिया के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो उसके जो डिज़ाइन है, इंस्टाग्राम के डिज़ाइन आ जाएंगे, फेसबुक के डिज़ाइन आ जाएंगे, लिंक्डइन के डिज़ाइन आ जाएंगे, क्योंकि जैसा प्लेटफॉर्म होता है उसी के अकॉर्डिंग आपको डिज़ाइन बनाने हैं और उसी के अकॉर्डिंग जो फॉर्मेट है वो हमें यूज़ करना है। अगर आप वीडियोज़ बनानी है, आप वीडियोज़ के ऊपर सिंपली वीडियो के ऊपर क्लिक कीजिए, जिस भी तरह की आपको जो प्रेजेंटेशन टाइप की वीडियो या फिर यूट्यूब वीडियो बनानी है यहाँ पर आ जाएगी। मोबाइल वीडियो बनानी है, फेसबुक वीडियो बनानी है, आप देख सकते हैं सभी का जो साइज़ है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। इंस्टाग्राम रील है, टिकटॉक वीडियो है, यूट्यूब वीडियो है, आप देख सकते हैं काफ़ी चीज़ें यहाँ पर टेम्पलेट भी हैं, जैसे कि यूट्यूब चैनल का जो इंट्रो है या फिर आउट्रो है, वेलकम टू माय चैनल, आप इन जैसे इनके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको एज ए टेम्पलेट आपको मिल जाएंगे।
उसके बाद में हमारा प्रिंट से रिलेटेड जो प्रोडक्ट है वो आप यहाँ पर मार्केटिंग का मटेरियल है, गिफ्ट है, स्टेशनरी है, इनविटेशन कार्ड है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनको आप यहाँ पर बना सकते हैं। जो बनाने का प्रोसेस है सबका सेम रहेगा, चाहे आप सोशल मीडिया की पोस्ट बनाएं, वीडियो बनाएं, या फिर आप वाइट बोर्ड बनाएं, या फिर आप कोई भी चीज़ें बनाएं, जो बनाने का प्रोसेस है वो सबका सेम रहेगा। अगर हम मोर के ऊपर, ये देखिए यहाँ पर आप वेबसाइट भी बना सकते हैं, सेम सिमिलर वे में आपको वेबसाइट की टेम्पलेट यहाँ पर देखने को मिलती हैं। जैसी भी आपको वेबसाइट बनानी है, पोर्टफोलियो वेबसाइट है, इवेंट वेबसाइट, देखिए काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो वेबसाइट को लेके मैं अलग से एक ट्यूटोरियल बनाऊँ क्योंकि इसके अंदर अगर कवर किया तो काफ़ी चीज़ें लंबी हो जाएंगी, लेकिन बनाने का प्रोसेस जो वेबसाइट का भी सेम ही रहेगा। हम थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करते हैं, यानी कि मोर के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो जो अलग अलग डिज़ाइन है, इन्फोग्राफिक आप बना सकते हो, फोटो कोलाज है, डेस्कटॉप वॉलपेपर है, ग्राफ्स वगैरह है, यानी कि डाटा को दिखाने के लिए आप ग्राफ या फिर इन्फोग्राफिक, इन दोनों का आप यूज़ कर सकते हैं। माइंड मैप आप यहाँ पर बना सकते हो, यानी कि हमें अलग अलग चीज़ों को, जैसे कि इस वीडियो के अंदर मैं क्या क्या चीज़ें कवर करने वाला हूँ उसको मैं एज ए माइंड मैप हम दिखा सकते हैं, या फिर कोई हमारे पास में डाटा है उसको हम एज ए माइंड मैप दिखा सकते हैं, मैगजीन का कवर है, जो भी चीज़ें आप सोच सकते हैं सभी को हम यहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं। इन्फोग्राफिक के कुछ एग्जाम्पल आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएंगे, फोटो कॉलेज के एग्जाम्पल हैं, ग्राफ्स के एग्जाम्पल हैं, आप देख सकते हैं। सिमिलर काइंड ऑफ चीज़ें आप इसके अंदर बना सकते हैं। तो बेसिकली हम स्टार्ट करते हैं बिल्कुल जो सबसे आसान डिज़ाइन जनरली हमारा होता है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली जो चीज़ें हैं, यानी कि हम सोशल मीडिया के डिज़ाइन से हम शुरुआत करते हैं। तो सोशल मीडिया के ऊपर आते हैं और जैसा भी हमें डिज़ाइन बनाना है, इंस्टाग्राम का बनाना है, फेसबुक का बनाना है, देखिए अब इनकी जो फॉर्मेट है, जैसे आप किसी के ऊपर भी होवर लेके आएंगे तो यहाँ पर आपको लिखा आएगा इंस्टाग्राम पोस्ट स्क्वायर, यानी कि जो इसका साइज़ है वो 1080 बाई 1080 पिक्सल का है। अगर इंस्टाग्राम स्टोरी के ऊपर आते हैं तो इसका साइज़ थोड़ा सा आपको डिफरेंट मिलेगा। वहीं पर हम इंस्टाग्राम ऐड के अंदर आते हैं तो ये फिर से स्क्वायर है हमारा, इंस्टाग्राम रील है और उसके बाद में इंस्टाग्राम एनिमेटेड पोस्ट है, स्टोरीज हैं, यानी कि जिस भी तरह के। अगर हम लिंक्डइन के ऊपर आते हैं तो इसका जो साइज़ है वो आपको थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा। लिंक्डइन बैकग्राउंड फोटो, यानी कि हमारे बैकग्राउंड के पीछे जो फोटो यूज होती है, लिंक्डइन के जो पोस्ट का साइज़ है वो 1200 बाई 1200 पिक्सल है। और लिंक्डइन सिंगल इमेज का जो एड, सिंगल इमेज ऐड का जो साइज़ है वो आप देख सकते हैं 1200 बाई 627 पिक्सल का है। और लिंक्डइन वीडियो का जो साइज़ है वो आप देख सकते हैं। सिमिलर वे में जो फेसबुक है उसके अंदर भी अलग अलग डिज़ाइन होते हैं, जैसे कि फेसबुक हमारा पोस्ट का जो साइज़ है, कवर का साइज़ है, फेसबुक ऐड का साइज़ है, इवेंट का कवर होता है, वीडियो, यानी कि फेसबुक के अंदर जितने भी तरह के क्रिएटिव यूज़ होते हैं सभी के साइज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो अभी हम बेसिकली एक सिंपल पोस्ट से शुरू करते हैं। अगर कोई डिज़ाइन आपका यहाँ पे नहीं है और आप कस्टम डिज़ाइन आप बनाना चाहते हैं तो आप सिंपल जो कस्टम डिज़ाइन का बटन है इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप क्रिएट ए डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कस्टम डिज़ाइन का फ़ोटो देखने को, कस्टम डिज़ाइन का जो बटन है वो यहाँ पर आएगा। एडिट फ़ोटो आप कर सकते हैं और कोई फाइल को भी इंपोर्ट कर सकते हैं। जो सजेस्टेड डिज़ाइन है वो आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे। जैसे कि मैं इंस्टाग्राम स्क्वेयर जो पोस्ट है वो हमें बनानी है तो सिंपल हम इंस्टाग्राम पोस्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम पोस्ट करेंगे तो हम जो इंस्टाग्राम का वर्किंग एरिया है जहाँ पे हम पोस्ट बनाने वाले हैं वहाँ पर हम पहुँच जाएंगे, जैसा कि आप वीडियो के अंदर भी देख सकते हैं। यहाँ पर जो हमारी पोस्ट है वो आ चुकी है। ये जो आपको बीच में वाइट कलर का जो एरिया दिखाई दे रहा है ये हमारा पेज है जिसके ऊपर हमारा डिज़ाइन बनने वाला है। और हम लेफ्ट से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप होम देख सकते हो, फाइल है, रिसाइज, ये प्रीमियम फीचर है, मेरे पास में कैनवा प्रो है इसलिए ये आ यहाँ पर आ रखा है। जिसके सामने भी आपको ये जो आइकन है, जो प्रीमियम का आइकन आपको दिखाई देगा, वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पर प्रीमियम मिलने वाली हैं। लेकिन आप फ्री में भी आपको चिंता की कोई बात नहीं, फ्री के अंदर भी बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है। अगर फ्री में नहीं है तो आप गूगल के ऊपर सर्च करके या फिर आप अलग-अलग चीज़ों को एडजस्ट करके जैसे आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको पता लगेगा कि जो फ्री वाली चीज़ें, जो प्रीमियम है, उनको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमारा टाइटल है, यानी कि जो भी हम पोस्ट बनाने वाले हैं उसको हम यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं डाल देता हूँ टेस्ट डिज़ाइन, तो हम टेस्ट डिज़ाइन बनाने वाले हैं। जो हमारी टीम है उसको हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मेरा नाम यहाँ पर है और उसके बाद में शेयर, अगर आपको डाउनलोड करना है तो शेयर के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो काफ़ी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अब हम आते हैं कि पोस्ट हमें बनानी कैसे। ये हमारा वर्किंग एरिया है। जैसे ही हम लेफ्ट साइड के ऊपर आते हैं तो सबसे पहला ऑप्शन हमें मिलता है डिज़ाइन। तो ये हमारी क्या है, प्रीमेड जो टेम्पलेट है जो कैनवा के अंदर अवेलेबल है वो सारी टेम्पलेट अवेलेबल हैं। जो भी टेम्पलेट हमें यूज़ करनी, ये सबसे जो कैनवा का सबसे बेस्ट पार्ट है कि आपको स्क्रैच से चीज़ें डिज़ाइन करनी नहीं पड़ेंगी। बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो आपको ऑलरेडी यहाँ पर मिलेंगी और उनको लेके आप यहाँ पर जो फोटो है वो आप इजीली बना सकते हैं। जैसे कि ये देखिए, जो फ्री जो प्रीमियम टेम्पलेट है उनको आप छोड़ दीजिए, जैसे कि ये प्रो है, ये क्या है, हमारी प्रीमियम टेम्पलेट है। लेकिन फ्री में भी बहुत सारी टेम्पलेट यहाँ पर अवेलेबल है। फेस्टिवल के पोस्ट हैं, जैसे कि मान लीजिए आने वाला जो टाइम है हमारा होली का आने वाला है, तो हम होली सर्च करते हैं। जैसे ही हम होली सर्च करेंगे तो ये देखिए ये, ये यहाँ पर फ्री टेम्पलेट है, ये भी फ्री है, ये प्रीमियम है, लेकिन काफ़ी सारे जो टेम्पलेट हैं वो आपको यहाँ पर फ्री में अवेलेबल मिलेंगी। ये देखिए, ये सारी जो टेम्पलेट हैं ये फ्री में अवेलेबल हैं। आप किसी भी चीज़ की, अगर आपका जो रियल इस्टेट से रिलेटेड अगर आप पोस्ट बनाना चाहते हैं तो हम रियल इस्टेट सर्च करेंगे। जिस भी चीज़ का आपको पोस्ट बनानी है, देखिए यहाँ पर कुछ टेम्पलेट आपको फ्री मिलेंगी, लेकिन वहीं पर काफ़ी सारी टेम्पलेट, जैसे कि ये टेम्पलेट देखिए काफ़ी अच्छी है और फ्री में अवेलेबल है। ये देखिए, अगर जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो पोस्ट है, जो भी टेम्पलेट है, वो हमारी यहाँ पर वर्किंग एरिया के अंदर आ जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अब हम क्या करेंगे, अब जिस भी एलिमेंट के ऊपर हम जाएंगे, माउस ओवर हम लेके जाएंगे, उसको ईजिली हम एडिट कर सकते हैं। ये देखिए, जिस भी एलिमेंट के ऊपर हम क्लिक करेंगे उसको हम एडिट कर सकते हैं। जो एडिटिंग के ऑप्शन है वो आपको यहाँ पर ऊपर बार के अंदर दिखाई देंगे।
ये जो एडिटिंग के ऑप्शन है ये हमारे जैसा भी एलिमेंट होगा उसी के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएंगे। जैसे कि टेक्स्ट है तो यहाँ पर आपको टेक्स्ट के ऑप्शन देखने को मिलेंगे। हमारा फॉन्ट है, साइज़ है, कलर है, बोल्ड, इटालिक, जो बुलेट पॉइंट्स हैं, इफेक्ट हैं, एनिमेट हैं और थ्री डॉट्स के ऊपर जाएंगे तो आपको और ऑप्शंस भी यहाँ पर मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे ही हम, जैसे कि हम इमेज के ऊपर आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये अभी क्या है, ये बॉर्डर सेलेक्ट है। यहाँ अब ये भी काफ़ी चीज़ें आपको समझने वाली, जैसे ही आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी। यहाँ पर अगर आप जूम करके, जैसे कि ये जो एरिया है यहाँ पर हम जूम करके देख सकते हैं, ये देखिए हम जूम करके देख सकते हैं। ये जो एरिया यहाँ पर क्या है, एक आउटलाइन है। अब जो बीच के अंदर है वो इमेज है, जो आउटलाइन है वो क्या है, हमारा एक शेप है, और जिसका कलर हम यहाँ पर इजीली, जैसे हम कलर के ऊपर क्लिक करेंगे, जिस भी एलिमेंट के ऊपर हम क्लिक करेंगे वो यहाँ पर एडिट हो जाएगा। मैं वापस जो जूम है इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और फिट कर देता हूँ, ये हमारा फिट हो गया। अब हम क्या करते हैं, टेम्पलेट तो हमने यहाँ पर चूज़ की, जिस भी आपकी इंडस्ट्री है जो भी चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर टेम्पलेट के अंदर सर्च कर सकते हो। फॉर एग्जांपल जैसे कि अगर मैं सोलर की पोस्ट सर्च करूँ तो यहाँ पर सोलर के रिलेटेड जो पोस्ट है वो आ जाएंगी, लेकिन काफ़ी सारी जो पोस्ट है वो आपको पेड मिलेंगी। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो कि जो फ्री की टेम्पलेट है उनको आप यूज़ कीजिए। और जैसे कि मान लीजिए अब ये जो पोस्ट है ये हमारी काफ़ी अच्छी है और इसको हम सोलर की पोस्ट भी बना सकते हैं। यहाँ पर जो टैगलाइन है उसको हम सोलर की टैगलाइन डाल देंगे, जो इमेजेस हैं उनको हम सोलर के रिलेटेड डाल देंगे, और जो भी हमारी इन्फॉर्मेशन है उसको हम जूम करके यहाँ पर जो भी चीज़ें हमें चेंज करनी है हम चेंज कर सकते हैं। इसी के साथ ये जो है ये हमारा एक पेज है। अब नीचे अगर आपको पेज ऐड करना है तो एक पेज और हम ऐड कर सकते हैं ऐड पेज के ऊपर क्लिक करके। तो फिलहाल हम इसी पेज को एडिट करते हैं। टेम्पलेट यहाँ पर काफ़ी सारी हैं, आप ग्राफ वगैरह भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। बस आपको जस्ट यहाँ पर सर्च करना है, जो भी चीज़ें आपको चाहिए, जैसी भी टेम्पलेट आपको चाहिए आपको यहाँ पर सर्च करना है और उसी से रिलेटेड टेम्पलेट आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा है एलिमेंट। जो भी चीज़ें हैं, एलिमेंट क्या है, एलिमेंट बेसिकली टेक्स्ट या फिर इमेज या फिर शेप, कोई भी किसी भी तरह के हो सकते हैं। वो क्या हमारे ग्राफिक के एलिमेंट है जो हम अपनी फ़ोटो के अंदर या फिर वीडियो के अंदर डाल सकते हैं। जैसे कि ये हमारा घर का एलिमेंट है, जो भी चीज़ें, चार्ट आप यहाँ पर डाल सकते हो, टेबल्स आप डाल सकते हो, फ्रेम आप डाल सकते हो, जैसे कि ये है हमारे। इसी तरीके से आप ग्रिड डाल सकते हो, कलेक्शन है, ये अलग अलग चीज़ों के, जैसे कि हेल्थ से रिलेटेड जो आइकन है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। सैम्पल जो सिम फ्रेंडली आइकन है आप यहाँ पर थ्री डी आइकन जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। जैसे हम इनके ऊपर क्लिक करते हैं तो हम इनको चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं इनको यहाँ पर ऐड करता हूँ, ये वाला आइकन है, जैसे ही हम क्लिक करेंगे वो चीज़ें आपको यहाँ पर ऐड हो जाएंगी। ये देखिए, इनको हम सिंपली जो भी आइकन है उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो राउंड डॉट है वो आपको दिखाई दे रहा है। इससे हम इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं। बीच के अंदर जो डॉट है इसको हम इसको जो अलग तरह से इसको हम एडिट, इसका जो साइज़ है वो ऊपर नीचे हम कर सकते हैं। ये देखिए जैसे भी एलिमेंट है। अब वापस यहाँ पर हम फिर से हम बैक चले जाएंगे। ये क्या है, थ्री डी टीचर के एलिमेंट है। बैक जाएंगे और हम नीचे स्क्रॉल करेंगे।
जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो इसको एक्सप्लोर करना काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए। जब तक आप सारी चीज़ों को नहीं देखेंगे आपको पता नहीं लगेगा कि ये कितना पावरफुल टूल है कैनवा और इसकी हेल्प से आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। ये देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी, काफ़ी सारे एलिमेंट हैं। इनको जितना जो हिडन एलिमेंट है वो आपको यहीं पर मिलेंगे, आप जितना ज़्यादा सर्च करेंगे। तो हम वापस आते हैं, अलग-अलग तरह के एलिमेंट है, जिस भी चीज़ को आप यहाँ पर सर्च करोगे उसी के रिलेटेड। फॉर एग्जांपल अगर मेरे को डाटा, टारगेट या फिर पीपल, जिस भी तरह के एलिमेंट मेरे को सर्च करने वो यहाँ पर आ जाएंगे। ये देखिए अगर हम सोलर के रिलेटेड सर्च करेंगे या फिर रियल इस्टेट का हम सर्च करेंगे तो उसी के रिलेटेड एलिमेंट, फोटो, वीडियो, सारी चीज़ें आप यहाँ पर फिल्टर भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, हमें सारी एलिमेंट देखने को मिलेंगे। जैसे ही हम ग्राफिक के ऊपर आते हैं तो यहाँ पर हमें फ्री एलिमेंट देखने को, जो भी हमारे ग्राफिक्स के एलिमेंट हैं, यानी कि जो टेक्स्ट है या फिर जिफ टाइप के जो, जो सॉरी मतलब जो हमारे जो स्टेटिक एलिमेंट है वो यहाँ पर है, या फिर जो मूविंग एलिमेंट है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। और उसके बाद में फ़ोटोज़ हैं, फ़ोटोज़ आप हमारी यहाँ पर आ जाएंगे। आप रियल फ़ोटोज़ जो होती हैं, वीडियोज़ हैं हमारी, फ्रेम है, ऑडियो है, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर, चार्ट भी अवेलेबल हैं, लेकिन सोलर से रिलेटेड कोई भी चार्ट अवेलेबल नहीं, इसलिए यहाँ पर खाली ये आ जाएगा। तो ऐसे ही करके आप जो भी आपके एलिमेंट है, सबसे जो पहला डिज़ाइन करने का सबसे पहला टास्क है कि आप जिस भी चीज़ को आपको डिज़ाइन करना है वो कुछ आइडियाज़ आपके पास में होने चाहिए। अब मैं इसको एक बार डिलीट कर देता हूँ, क्लिक करते हैं हम इसको, सिंपल आपको डिलीट बटन दबाना है, या फिर आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन इस एलिमेंट को एडिट करने का ऑप्शन आ जाते हैं। ये है डुप्लीकेट का, ये हमारा डिलीट का है, और अगर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसी को लेके हमारे कुछ और एलिमेंट भी आ जाते हैं। तो इसको जो कुछ और ऑप्शन, सॉरी, जैसे हम इसको कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, सेंड टू बैकवर्ड। अब ये क्या है, देखो इस एलिमेंट के पीछे काफ़ी और इन्फॉर्मेशन भी है। जैसे कि मान लीजिए अगर हम इसको यहाँ पर डालते हैं, अब ये क्या है, ये यहाँ पर हमारा जो इसके पैर हैं, ये देखिए ये इसके पीछे है, अगर आप देखेंगे ये इसके ऊपर है। और अब इसके ऊपर मैं क्लिक करके इन थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करता हूँ तो सेंड टू बैकवर्ड, अब ये क्या है, ये पीछे चला जाएगा। अगर बिल्कुल सेंड टू बैक कर देंगे तो सबसे पीछे चला जाएगा। ये देखिए अब ये क्या है, ये इनसे पीछे जा चुका है। तो ऐसे ही करके जैसे जब हमने इसके ऊपर सेलेक्ट किया था तो अभी हमारा क्या है, जो ये जो हमारी लाइन है, वाइट जो बॉर्डर है वो हमारा सिलेक्टेड है। अगर इसको क्लिक करते हैं और सेंड टू बैक कर देते हैं तो आप देख सकते हो ये जो हमारा है वो सबसे पीछे चला गया। तो इसको मैं कंट्रोल जेड से वापस ले आता हूँ और जो हमारा डिज़ाइन था इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। और अब हम आते हैं अपलोड के ऊपर। जो भी हमारे इमेजेस हैं वो हम यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। जो भी हमारे इमेजेस हैं, वीडियोस हैं, वो सारी हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और जस्ट आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, फिर आप अपलोड कर सकते हैं फाइल को। यहाँ पर कोई भी अगर आपको इमेज लगानी है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, या फिर आप उठा के यहाँ पर उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर मैं ड्रॉप कर दूंगा तो वो यहाँ पर लग जाएंगी। उसके बाद में टेक्स्ट के एलिमेंट है, जो भी हम टेक्स्ट अगर इसके अंदर ऐड करना है, जैसे कि मान लीजिए हमारी नई इमेज है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ये हमारा टेक्स्ट यहाँ पर आ जाता है जिस भी तरह के। और कुछ रिसेंटली यूज़ टेक्स्ट यहाँ पर दिखाएगा, कुछ जो प्रीमियम फ़ॉन्ट हैं या फिर यहाँ पर फ्री के अंदर भी, जैसे कि अगर मान लो आपको ग्लोइंग इफेक्ट के साथ में कोई टेक्स्ट चाहिए तो जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जो हमारा टेक्स्ट है वो यहाँ पर आ जाएगा। अब इस टेक्स्ट को हम एडिट भी कर सकते हैं। सिंपल आपको कलर के ऊपर जाना है, मैं कलर चेंज करता हूँ, पहले ब्लैक करता हूँ और जो फ़ॉन्ट है वो आप यहाँ पर जो फ़ॉन्ट ये अब ये फ़ॉन्ट ऐसा फ़ॉन्ट कैसे बना है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे टेक्स्ट ऐसा फ़ॉन्ट कैसे बना है, क्योंकि ये मून टाइम ये भी जो भी फ़ॉन्ट है स्टाइलिश फ़ॉन्ट है। अगर इसको हम चेंज कर देते हैं तो ये देखो ये चेंज हो जाएगा। अब वहाँ पर क्या है वो टेम्पलेट क्या है वो ऑलरेडी ऐसे ही बना रखी है और यहाँ पर डाल रखी है। अगर आपको कोई प्रीमियम मिलती है तो सेम तरीके का फ़ॉन्ट आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, सेम तरीके का डिज़ाइन आप यहाँ पर बना सकते हैं। उसके बाद में हम आते हैं, ये देखो इसके ऊपर क्या कर रखा है, ये जो एक हाईलाइट का जो इफेक्ट है वो यहाँ पर यूज़ कर रखा है। टेक्स्ट को एडिट करने के लिए आपको सिंपल इफेक्ट के ऊपर जाना है और यहाँ पर आप जो नियोन इफेक्ट है, जैसा कि आप देख सकते हैं कोई भी इफेक्ट नहीं तो ये सिंपल दिखेगा। अगर हमने ये इफेक्ट लगाया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इफेक्ट को भी आप एडिट कर सकते हो, इसकी डायरेक्शन है, ब्लर है, ट्रांसपेरेंसी है, हम थोड़ा सा लिफ्ट कर सकते हैं इसको, या फिर हम होलो ये जो स्पेस है या फिर स्पाइस या फिर स्प्लाइस इको हम कर सकते हैं, या फिर आप ग्लिच वाला इफेक्ट है, नियोन है, या फिर जो बैकग्राउंड है वो आप यूज़ कर सकते हो। देखो जो भी हमारा टेक्स्ट होगा उसके पीछे बैकग्राउंड आ जाएगा। तो सिंपल यहाँ पर काफ़ी सारे टेक्स्ट को लेके भी इफेक्ट और चीज़ें हैं। अगर आप इसको एनिमेट करना चाहते हैं तो आप एनिमेट भी कर सकते हैं, यानी कि एनिमेशन की पोस्ट भी आप बना सकते हैं। लेकिन इसके अंदर, इस वीडियो के अंदर हम एनिमेट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हमने एनिमेशन की चीज़ें भी डाली तो वीडियो जो हो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगी। इसको लेके मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। अब हम यहाँ पर क्या करें, थ्री डॉट के ऊपर आएंगे तो हमें और ज़्यादा ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं। अंडरलाइन आप कर सकते हो, इसी के साथ जो बड़ा छोटा है वो आप यहाँ पर कर सकते हो। देखिए जो, जो भी हमारा फ़ॉन्ट है, टेक्स्ट है, उनको हम बड़ा या छोटा कर सकते हैं। पोजीशन के अंदर क्या है, बेसिकली जो काफ़ी सारे ऑप्शन है ना, वो चाहे वो कोई भी एलिमेंट है, चाहे हमारा फ़ॉन्ट है या फिर इमेज है या फिर टेक्स्ट है, कोई भी चीज़ें हैं उनके लिए सेम रहने वाले हैं। जैसे कि पोजीशन है वो सबके लिए सेम होगी। अगर हम मिडल कर देंगे तो ये देखो ये यहाँ पर हमारा मिडल के अंदर आ गया। दोबारा हम थ्री डॉट के ऊपर जाते हैं, पोजीशन के ऊपर जाते हैं, अगर हम बॉटम कर देंगे बॉटम में आ जाएगा, राइट कर देंगे राइट में आ जाएगा, टॉप कर देंगे ये ऊपर चला गया। अगर हम लेफ्ट कर देंगे लेफ्ट में आ जाएगा। ये देखो ये हमारा क्या लेफ्ट में आ गया। दोबारा क्लिक करते हैं, पोजीशन के ऊपर आते हैं, सेंटर करते हैं, मिडल करते हैं, ये देखिए ये क्या हमारा बिल्कुल मिडल के अंदर आ चुका है। इसके बाद में टेक्स्ट के बाद में अब हमारा आता है प्रोजेक्ट। जैसे ही हम प्रोजेक्ट के ऊपर आते हैं तो काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट जो रिसेंटली हमने डिज़ाइन किए हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे। प्रोजेक्ट की जगह हम हमारे साथ में जो शेयर किए हैं जिन लोगों ने वो प्रोजेक्ट यहाँ पर आ जाएंगे। ऑल प्रोजेक्ट के ऊपर हमारे सारे प्रोजेक्ट आ जाएंगे, यानी कि रिसेंट में जो भी मैंने डिज़ाइन बनाए हैं वो सारे आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब ये वाली पोस्ट है, इसके अंदर मैंने उन्नीस डिज़ाइन बनाए हैं, इसके अंदर हमारा सिंपल एक डिज़ाइन है। अगर स्क्रॉल करेंगे तो हमें इमेज या फिर जो भी हमारे डिज़ाइन, अगर सी ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सारे डिज़ाइन आ जाएंगे। हमारे डिज़ाइन है, फोल्डर है, जो हमारी इमेजेस हैं, वीडियोज़ हैं, सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी कि जो हमारे रिसेंट डिज़ाइन है वो आपको प्रोजेक्ट के अंदर जो हमारा पर्सनल डाटा है जो भी कैनवा के अंदर हमने अपलोड किया है, जो डिज़ाइन बनाए हैं, वो हमें प्रोजेक्ट के अंदर मिलेंगे। अब आते हैं फ़ोटोज़ के ऊपर। जो भी फ़ोटोज़ हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे कि हमारा ये है, अब इसको मेरे को डिज़ाइन करना है तो मैं इसके अंदर ये देखिए इस तरह का जो डिज़ाइन है वो हम ऐड कर सकते हैं। जो ट्रेंडिंग डिज़ाइन आप देख सकते हो, हम बैकग्राउंड के अंदर ये देखिए हम इसको उठा के हम यहाँ पर डाल सकते हैं और इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप, सिंपल आपको ड्रैग और चीज़ों को ड्रॉप करना है और हम यहाँ पर देख सकते हैं। और ऐसे करके हम जो फ़ोटोज़ हैं उनको हम एडिट कर सकते हैं। सिंपल आपके पास में एक अच्छा सा डिज़ाइन, एक आइडियाज़ आपके पास में होने चाहिए जिनका यूज़ करके आप डिज़ाइन करने वाले हैं। जैसे कि हम यहाँ पर जो भी चीज़ें हमें डालनी हैं वो हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ये देखिए। और सिंपल हम जो भी अपनी एडिटिंग की स्टाइल है उसके अकॉर्डिंग हम डिज़ाइन कर सकते हैं। जो फ़ोटोज़ हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगी, सर्च कर सकते हो आप किसी भी इंडस्ट्री से रिलेटेड आप फ़ोटोज़ सर्च कर सकते हो। जो भी हम सर्च करेंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। देखिए सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप आपको करना है। अब ये बैकग्राउंड में क्यों लग रही है, क्योंकि मैं बैकग्राउंड में उठा के ऐसी जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, देखो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये देखो ये बैकग्राउंड में ऑप्शन आता है। अगर वहीं पर आप सिंपल क्लिक करेंगे तो ये फोटो हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी। आप इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं। सेम जो फोटो है उसको एडिट करने के लिए भी यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। एडिट इमेज है, क्रॉप कर सकते हैं, इसको हम फ्लिप भी कर सकते हैं, देखिए फ्लिप कर सकते हैं और एनिमेट भी हम इसको कर सकते हैं। एनिमेट ये देखिए, तो हमारी क्या है जो पोस्ट है वो एनिमेशन वाली पोस्ट बन जाएगी। तो फिलहाल के लिए मैं इसको एनिमेट नहीं करूँगा, मैं इसको रिमूव एनिमेशन के ऊपर क्लिक करता हूँ। जो एनिमेशन है वो हमारी हट जाएगी यहाँ से। वापस मैं अपनी फ़ोटो के ऊपर क्लिक करता हूँ। जो पोजीशन के ऑप्शन है या फिर ये ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन है, ये हमारा सबके लिए सेम रहने वाला है। ये देखिए हम इसकी ट्रांसपेरेंसी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके ऊपर अगर मान लीजिए आप यहाँ पर पीडीएफ बनाते हैं तो जो ये लिंक का फीचर है ये आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको डिलीट करता हूँ। ऑडियो के ऊपर आपको फ़ोटो या फिर जो आप अगर जो रील वगैरह बनाते हैं वहाँ पर आपका जो ऑडियो का फीचर है वो काफ़ी काम आएगा। आप अलग-अलग तरह की यहाँ पर ऑडियो भी लगा सकते हैं। वीडियोज़ का फीचर है, जो भी आप वीडियोज़ यहाँ पर सर्च करेंगे वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर डाल सकते हैं। बैकग्राउंड, अलग-अलग तरह के बैकग्राउंड हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये देखिए जो भी बैकग्राउंड हमारे हैं आप सिंपल उनको यूज़ करेंगे, जैसे ही वन क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये एक्टिवेट हो जाएंगे जो भी हमारे बैकग्राउंड है। ये देखिए कुछ अच्छे अच्छे बैकग्राउंड आप यहाँ पर देख सकते हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव बैकग्राउंड है यहाँ पर। आप सर्च भी कर सकते हैं बैकग्राउंड, अगर मान लो पर्टिकुलर आपको रेड कलर का बैकग्राउंड चाहिए या फिर ग्रीन कलर का चाहिए या फिर आपको नियॉन टाइप का चाहिए या फिर आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बैकग्राउंड चाहिए तो सिंपल आपको यहाँ पर सर्च करना है। जैसे कि मान लीजिए मेरे को टेक से रिलेटेड बैकग्राउंड चाहिए तो सिंपल मैं टेक सर्च करूँगा, लेकिन यहाँ पर टेक्नोलॉजी हम पूरा टाइप करते हैं तो टेक्नोलॉजी का हम देखते हैं, थोड़ी देर में सर्च कर देगा। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड टेक्नो स्पेलिंग मिस्टेक हो गई हमारी, ये क्या है हमारा टेक्नोलॉजी, तो हम दोबारा सर्च करते हैं।
टेक्नोलॉजी, तो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। वैसे आप सर्च कर सकते हो यहाँ पर, जो भी आप अलग-अलग एलिमेंट सर्च करेंगे तो उनसे रिलेटेड यहाँ पर, जैसे कि ये फायर वर्क से रिलेटेड है तो हम सर्च करते हैं फायर वर्क्स, फायर सिंपल मैं फायर सर्च करता हूँ तो फायर के रिलेटेड काफ़ी सारे बैकग्राउंड आप यहाँ पर देख सकते हो। अलग-अलग तरह के बैकग्राउंड यहाँ पर मिलेंगे आपको। लोगो यहाँ पर हम देख सकते हैं, यानी कि जो हमारे जो लोगो हैं जो हमने अपलोड किए थे वो यहाँ पर आएंगे। जैसा कि जो हमने स्टार्टिंग के अंदर देखा था, जो हमारा ब्रांड का जो एलिमेंट है, ब्रांड के अंदर हम काफ़ी चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं, अपना लोगो ऐड कर सकते हैं, अपने ब्रांड को लेके जो कलर कॉम्बिनेशन वगैरह है वो हम सारे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो डिस्कवर ऐप है, यानी कि डिस्कवर ऐप का जो फीचर है वो आपका यहाँ पर यूज़ नहीं होगा मेन होम पेज के अंदर। जब हम वो डिज़ाइन करेंगे किसी भी फ़ोटो को, तब हमारा ये जो डिस्कवर ऐप्स का जो फीचर है वो यहाँ पर यूज़ होने वाला है। जैसे ही हम डिस्कवर जो ऐप्स का बटन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारी अलग-अलग ऐप्स अलग-अलग फीचर के लिए हमारी यूज़ हो सकती हैं, जैसे कि क्यूआर कोड के लिए, ड्राइव के लिए, इमोजीज़ के लिए। आप अपने डिज़ाइन के अंदर ये सारी चीज़ें ऐड कर सकते हो। आप अपने डिज़ाइन के अंदर मैप ऐड कर सकते हो, जिफ ऐड कर सकते हो, यूट्यूब की वीडियोज़ ऐड कर सकते हो। जितनी भी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो अपने डिज़ाइन के अंदर, जैसा कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं इमोजी यूज़ करना चाहता हूँ तो मैंने जस्ट इमोजी के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पर काफ़ी सारी इमोजी हमें देखने को मिलती हैं। ये देखिए, जो भी हमें यूज़ करनी है वो इमोजी यहाँ पर आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं, थोड़ा सा टाइम लगा रहा है ये। और वापस मैं स्क्रॉल करके ऊपर आता हूँ और ये देखिए हमारी इमोजी यहाँ पर आ चुकी है। तो इमोजी को मैं यहाँ से कट कर दूंगा, फिर से मैं ऐप्स के ऊपर आता हूँ। ऐसे ही करके आप यूट्यूब वीडियोज़ या फिर क्यूआर कोड या फिर अलग-अलग चीज़ें आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो अब हम अपना एक, एक डिज़ाइन हम बनाते हैं, एक परफेक्ट डिज़ाइन। तो सबसे ऊपर हमें डिज़ाइन के ऊपर आएंगे और जो भी हमारा डिज़ाइन है हम यहाँ पर आएंगे। अब हमें क्या करना है, मॉडर्न होम फॉर सेल। अब हमें जो भी अपनी इन्फॉर्मेशन है उसको हमें सेलेक्ट करना है और उसको हम इजीली हम एडिट कर सकते हैं। ये देखिए जो भी हमारी वेबसाइट है उनको हम एडिट कर सकते हैं। जो कलर है इसको मैं थोड़ा सा ज़्यादा हाईलाइट कर देता हूँ। इसके ऊपर हम आते हैं और इस कलर को मैं चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम कलर चेंज कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए जो कलर है वो हमारा चेंज हो रहा है। इसको मैं थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। ये देखिए अब हमारा अलग से दिखाई दे रहा है। जो भी एलिमेंट है, हो सकता है आपको एलिमेंट को सिलेक्ट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके लिए आप जूम कर लीजिए। जो हम इसको जूम करेंगे, अब ये हमारा क्या है, अब ये हमारा टेक्स्ट सिलेक्टेड है। अगर हम पीछे वाला जो हमें जो हमारा स्क्वायर है, जो रेक्टेंगल है, अगर उसको हमें सेलेक्ट करना है, देखिए हम सेलेक्ट नहीं कर सकते। तो इस केस के अंदर आप क्या कर सकते हो, आप कंट्रोल का यूज़ कर सकते हो। जैसे आपको कंट्रोल यूज़ करेंगे और उसके बाद में आप क्लिक करेंगे तो हमारा जो पीछे वाला जो एलिमेंट है वो हमारा सिलेक्ट हो जाएगा और उसका कलर हम चेंज कर सकते हैं।
सेम यूज़ आप यहाँ पर भी कर सकते हैं। देखिए ये हमारा क्या है, ये एक फ्रेम ऐड है। अगर मान लीजिए इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ये देखिए ये क्या है, हमारा फ्रेम है ये हमारा। अब ये क्या है, अब फ्रेम को हम कहाँ पर जाएंगे, एलिमेंट के अंदर जाएंगे और यहाँ पर दोबारा हम फ्रेम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही मैंने सर्च किया फ्रेम, तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो फ्रेम है वो यहाँ पर आ जाएंगे। देखिए फ्रेम के अंदर, और सी ऑल के ऊपर क्लिक करते हैं हम, और ये जो हमारा फ्रेम है फ़िलहाल के लिए मैं इसको ऐड कर लेता हूँ। ये देखिए ये हमारा फ्रेम आ चुका है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है कि हमें अपने फ़ोटोज़ के ऊपर आना है और यहाँ पर हम फ़ोटोज़ सेलेक्ट कर लेंगे होम से रिलेटेड। जैसे ही मैं होम सर्च करूँगा तो होम से रिलेटेड काफ़ी सारी जो फ्री फ़ोटोज़ हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हो। ये सारी फ़ोटोज़ हमारी फ्री में अवेलेबल हैं और यहाँ पर हम डाल देते हैं। ये हमारी फ़ोटोज़ आ चुकी है। और अब हमें क्या करना है, जो हमारा ये एलिमेंट है ये देखिए पीछे जा चुका है, तो अब हमें क्या करना है, इस एलिमेंट को सिलेक्ट करना है, पोजीशन के ऊपर आना है और टू फ्रंट हम इसको कर देंगे। लेकिन टू फ्रंट में फिर हमारा जो टेक्स्ट है वो हमारा जा चुका है। तो इससे अच्छा है कि हम जो इमेज है इसको हम पोजीशन में जाके टू बैक कर दें या फिर बैकवर्ड कर दें। अगर हमने एक बैकवर्ड किया तो ठीक है, एक बार और हम इसको बैकवर्ड करते हैं और अब देखते हैं, अब ये हमारा परफेक्ट हो चुका है। तो ऐसे ही करके आप इन सभी चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए अब यहाँ पर एक चीज़ और है, जैसे ही आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, सबसे ज़रूरी है कि आपके पास में काफ़ी सारे आइडियाज़ होना चाहिए। आप किस चीज़ को आप डिज़ाइन, कैसा आप डिज़ाइन बनाने वाले हो, तो डिज़ाइन आइडियाज़ के लिए आप क्या कर सकते हो, आइडियाज़ के लिए काफ़ी सारी वेबसाइट है। सिंपल सबसे पहला तो है कि आपको गूगल का यूज़ करना है। जैसे कि हम सर्च करते हैं रियल इस्टेट एड्स, और आपको गूगल के ऊपर काफ़ी सारे आइडियाज़ यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। इमेजेस के ऊपर हम आते हैं, सर्च किया हमने, इमेजेस के ऊपर आते हैं, काफ़ी सारे आइडियाज़ आपको यहाँ से मिल जाएंगे। और ऐसे सबसे पहले आपके पास में कंटेंट होना चाहिए, आइडियाज़ हैं आपके पास में, जैसे कि हमारा ये आइडिया है कम चूज़ इन्वेस्ट, तो ऐसा ही डिज़ाइन हम यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर क्या है, एक बैकग्राउंड हमने यूज, इसमें पीछे एक बैकग्राउंड यूज हुआ है, उसके ऊपर ये तीन फ्रेम यूज़ किए हैं और इसके अंदर हमारी फ़ोटोज़ हैं। तो सिमिलर डिज़ाइन हम बना सकते हैं। ऐड के ऊपर जाएंगे और हम बैकग्राउंड के ऊपर जाते हैं और यहाँ पर हम बैकग्राउंड यूज़ कर लेते हैं स्काई का। स्काई से रिलेटेड मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पर काफ़ी सारे बैकग्राउंड हमारे आ जाते हैं। तो सिंपल मैं ये वाला जो स्काई है उसको यहाँ पर ऐड करता हूँ। उसके बाद में एलिमेंट के ऊपर हम आते हैं और जो फ्रेम है वो हम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमारा जो फ्रेम है सबसे पहले देखो फ्रेम के अंदर भी काफ़ी वैरायटी है, आप स्क्रॉल करोगे ये हमारा आउटलाइन वाला फ्रेम है, इसको मैं लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ और फिर से हम एक फ्रेम लेते हैं। दूसरा, आप ऐसे ऐड करने की बजाय मैं फ्रेम को इसको डिलीट कर देता हूँ। आप सिंपल इस फ्रेम के ऊपर आइए, इसको डुप्लीकेट कर दीजिए और उठा के मैं यहाँ पर रख देता हूँ। फिर से हम डुप्लीकेट करते हैं और ये हम यहाँ पर उठा के रख देंगे। जैसे ही आप इसको ड्रैग करते हैं तो आपको कुछ ये एरो जो आप पिंक कलर में देख सकते हो, जो इसका साइज़ है क्या वो मैच कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। थोड़ा सा जूम करके अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये देखिए जो साइज़ है, अब ये जो है थोड़ी सी नीचे है, अब इसको मैं उठा के ऊपर यहाँ पर ये देखिए, अब इनका जो साइज़ है वो यहाँ पर परफेक्ट हो चुका है। आपको माउस जो क्लिक है उसको छोड़ना नहीं है, क्लिक किए हुए ही ये सारी चीज़ें देखनी है। अब मैं वापस इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ और हमारा जो डिज़ाइन के लिए आइडिया था ये हमारा क्या था, ये नीचे एक हमारा घर और आ रखा है। तो हम क्या करेंगे, एक होम की इमेज लेंगे। अब ज़रूरी नहीं कि हमें ऐसी होम की इमेज मिलेगी, लेकिन सिमिलर इमेज हमें ईजिली यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि हम यहाँ पर सर्च करते हैं, इमेज के ऊपर हम वापस आते हैं और फ़ोटोज़ के ऊपर हम आते हैं और यहाँ पर अगर हम होम सर्च करेंगे, जैसे कि मैंने सर्च किया होम, तो ये देखिए ये जो घर है ये हमारा आ चुका है। और इसके फर्स्ट वाले घर को ही हम ऐड कर लेते हैं। इसको हमने ऐड किया और ये देखिए आप देख सकते हैं और ये हमारा घर है यहाँ पर आ जाएगा। और इसी के रिलेटेड यहाँ पर तीन फोटोज़ के अंदर आप फीचर डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल हम बाथरूम डाल सकते हैं और हम बाथरूम डाल सकते हैं या फिर बेडरूम हम डाल सकते हैं। जो बाथरूम की इमेज है, यानी कि इस घर के अंदर कैसा हमारा बाथरूम देखने को मिलेगा, हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में हम बेडरूम डाल सकते हैं और ये जो हमारा बेडरूम है ये हम यहाँ पर डाल सकते हैं। और उसके बाद में हमारा हम किचन डाल सकते हैं। और जैसे ही मैं किचन सर्च करता हूँ तो यहाँ पर किचन की फ़ोटोज़ आ जाएंगी और ये जो हमारा लग्जरी किचन है ये हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो काफ़ी चीज़ें आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, यानी कि आपके पास में एक आइडिया होना ज़रूरी है। ये देखिए अगर हम ये सारी चीज़ें हम ऐड करेंगे तो काफ़ी हद तक जो डिज़ाइन है वो इसके सिमिलर हमारा बन जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। काफ़ी आइडिया, जिस भी चीज़ के आपके आइडियाज़ हैं, या फिर आप इंस्टाग्राम के ऊपर जाके देख सकते हैं, या फिर आप अपने कंप्यूटर के जो पोस्ट हैं उनको आप देख सकते हैं, यानी कि जिस भी तरह का आपको डिज़ाइन करना है वैसे आइडियाज़ आपके पास में होने चाहिए। अब हम यहाँ पर कुछ टेक्स्ट ऐड करते हैं। टेक्स्ट के ऊपर मैं आता हूँ और थोड़ा सा जो स्टाइलिश डिज़ाइन है हम यहाँ पर प्रीमियम यूज़ नहीं करेंगे, हम फ्री वाले ही यूज़ करने वाले हैं। तो सिंपल मैं जो ऐड ए हेडिंग है इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर हम क्लिक करते थे, इसको हम छोटा या फिर हम बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए ये हमारा क्या है, मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और बेडरूम हम यहाँ पर डाल देंगे। ये हमारा क्या है, बेडरूम है और ऐसे हम इसको डाल देंगे। इसी को मैं कंट्रोल सी और कंट्रोल we यानी कि कॉपी पेस्ट करके हम दूसरा यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। सिमिलर ये हमारा क्या है, किचन है, तो हम इसको हम यहाँ पर डाल देंगे, ये हमारा किचन आ जाएगा। उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको हम दोबारा क्लिक करेंगे और control C control V copy करेंगे और इसको हम डाल देंगे। जो भी हमारा ये हमारा था, ये हमारा है वॉशरूम या फिर आप इसको बाथरूम कह सकते हैं। तो
बात करेगी
रिकॉर्ड करूँ, सुना कौन बोलता,
ये भी ना उतार रखी थी आज।
ध्यान कौन रही
और खाने खातर बुलाने लग रहे नीचे।
लग देख पाँच सात मिनट पाऊंगा पे कौन आ जा।
फ़ोन देखा नहीं तने?
फोन मैंने साइलेंट कर रखा है, वीडियो चल रहा है देख चौंतीस मिनट की होली नहीं छोड़ इसने, आधा घंटा ही मेहनत, उससे पहले हम तैयारी कर रखी वह सारी बर्बाद जाएगी।
कितनी हो रही है कितनी रह रही कितनी?
पूरी हो गई है तो ये बस पाँच सात मिनट और लगेंगी, ख़त्म करनी है। बंद कर दे कुआड़।
तो यहाँ पर ये हमारा बाथरूम है, ये यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। और ऐसे ही करके हम जो और फीचर्स हैं वो हम ऐड कर सकते हैं। सिमिलरली आप इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, इनको हम थोड़ा सा डिज़ाइन भी कर सकते हैं। जैसे कि इसको अगर इफेक्ट के ऊपर हम शेडो इफेक्ट हम डाल सकते हैं, या फिर जो होलो इफेक्ट है ये आपको दिखाई देगा। अलग-अलग इफेक्ट हैं, फिलहाल के लिए इफेक्ट मैं यूज़ नहीं करता हूँ। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ पर कर सकते हो। एलिमेंट के ऊपर हम घर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर हम कोई मनी का आइकन हमें यूज़ करना है तो मैं यहाँ पर मनी सर्च करता हूँ और यहाँ पर मनी के रिलेटेड जो आइकन है वो यहाँ पर आ जाएगा। जैसा कि ये एक काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। और इसको इमेज को मैं फ्लिप करता हूँ, हमने हॉरिजेंटली फ्लिप किया, नीचे इसको हम लेके आते हैं और थोड़ा सा हम छोटा करके हम यहाँ पर डाल सकते हैं, यहाँ पर हम डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम इसको बड़ा कर देते हैं कि ये काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट का अपॉर्चुनिटी है। यानी कि आपके पास में बेसिकली आइडियाज़ होने चाहिए जिस भी तरह के, चाहे आप सोशल मीडिया पोस्ट बना रहे हैं, स्टोरी बना रहे हैं, जो भी चीज़ें आप बनाते हैं। वीडियो को लेके मैं एक और ट्यूटोरियल बनाने वाला हूँ बनाने वाला हूँ तो उसके अंदर ऐप्स के अंदर भी ऐसे ही जो चीज़ें हैं वो सिमिलर काइंड ऑफ चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखिए। तो उसके बाद में अब हमारा जो डिज़ाइन है वो बनकर हमारा रेडी हो चुका है। जैसे कि ये इन्फॉर्मेशन है, अब ये इन्फॉर्मेशन अब हम मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको हम यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और इस वाले डिज़ाइन के अंदर यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारी आ चुकी है। मोर इन्फॉर्मेशन को भी मैं एक बार कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ और ये जो डिज़ाइन है ये हमारा सिमिलर डिज़ाइन यहाँ पर बन चुका है। आप एक साथ काफ़ी चीज़ों को भी आप ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं माउस को ड्रैग और माउस को ड्रैग करके। और अब डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद में आपको क्या करना है, सिंपली डिज़ाइन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको शेयर के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप शेयर के ऊपर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करना है आपको, शेड्यूल आप कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पोस्ट, इंस्टाग्राम जो पर्सनल है अकाउंट जो है वो आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आप शेड्यूल कर सकते हैं। लेकिन ये जो फीचर ये प्रीमियम फीचर है। अब हमें क्या करना है कि डाउनलोड करना है। डाउनलोड के लिए आपको सिंपल डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है और डाउनलोड करने के बाद में पीएनजी की बजाय अगर आप नॉर्मल पोस्ट आते हैं तो आप जेपीजी कर सकते हैं या फिर पीएनजी, दोनों में से आप कोई भी कर सकते हैं। अगर आप पीडीएफ बना रहे हैं तो आप पीडीएफ के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो है तो आप वीडियो के लिए या फिर जिफ भी हम कर सकते हैं। तो मैं पीएनजी ही डाउनलोड करता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर हमें पेज सेलेक्ट करने हैं, यानी कि कौन से पेज की हम बना रहे हैं। अगर हम दोनों पेज को एक साथ करेंगे तो हमारी एक जिप फोल्डर हमारा डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा फर्स्ट डिज़ाइन है या फिर जो सेकंड डिज़ाइन है वो हमें डाउनलोड करना है। सिंपल हमें क्लिक करना है, डन के ऊपर क्लिक करना है और डाउनलोड के ऊपर आपको क्लिक करना है। और ये जो डिज़ाइन है ये हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। सिंपल आपके फोल्डर के अंदर ये हमारा सेव हो जाएगा।
तो फ़िलहाल मैं इसको डाउनलोड नहीं करता हूँ। और उसके बाद में तो मुझे उम्मीद है जो एक कंप्लीट वीडियो है कैनवा से रिलेटेड जितनी भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर मैं बता चुका हूँ। अब हम क्या करेंगे कि अगर आपको कोई और चीज़ें पूछनी है या फिर आप चाहते हैं कि कैनवा के ऊपर मैं कुछ और स्पेसिफिक ट्यूटोरियल लेके आऊँ, जैसे कि इमेज को आप कैसे एडिट कर सकते हैं या फिर फ़ॉन्ट को लेके हम कैसे एडिट कर सकते हैं या फिर जो पर्टिकुलर किसी भी इंडस्ट्री को लेके हम कैसे डिज़ाइन बना सकते हैं, आइडियाज़ कहाँ से आएंगे, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइए और मैं उस टॉपिक के ऊपर ज़रूर वीडियोस बनाऊंगा। तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे किसी और वीडियोस के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।